सब्सक्राइब तो और यूट्यूब चानल और प्रेस्ट बेल आइकन टिकेट लेटिस अपडेट्स नमश्कार मेरे नाम पिंटु शिंग यादो है और आप देखना सुरू कर चुके हैं निवस लाइफ दोस्तों 2024 को लेकर जैसे कि मैंने आपको बताया कि उत्तरप्रदेश में जो सियासी तयारियां है वो शुरू हो चुकी है और इसमें सबसे ज़ादा आगे अखिले से यादो निकलते नजर आ रहे हैं कई सारे लोगसाबा सीटों की प्रभारियों को घोशित के बाद कई लोगों का टिकट कंफर्म माना जा रहा है और इस कड़ी में मैंने आपको बताया कि जो उनके चाचा स्युपाल सिंग याद सकते हैं अब सवाल यह है कि क्या फिरोजाबाद स्युपाल सिंग यादो के लिए चुनना सही है क्या फिरोजाबाद से स्युपाल सिंग यादो चुनाओ जीत सकते हैं तमाम तरीके के चीज़े सामने आने लगे हैं तो आज के बीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी बत तो समाजवादी पार्टी 2009 में रही थी जब 2009 का बाईपोल उलेक्षन हुआ यानि कि उस समय उत्रपदेश के मुख्यमंत्री बने अखिलेस यादो तो वहाँ पे जब बाईपोल हुआ तो वहाँ से कॉंगरेस पार्टी जीत गई समाजवादी पार्टी के दिंपल यादों से यानि कि उनकी पतनी से इसके लावाद जब 2014 का लोगषब slippET चुनाव में समाजवादी पार्टी के ही फेंली के परिवार से यानि की अक्षय यादोने चुनाव जीता पांच लाग tittious हजार बोट पाए थे और बीजिपी से एस लाग से जादा वोटो से अक्षे यादो वहाँ पर चुनाव जी दी गए और वो भी समाजवादी पार्टी के लेकिन 2019 के लोकसवा चुनाव में जबकि मोदील लहर कहा जा रहा था यहाँ पर भाते जन्ता पार्टी डॉक्टर चंदर शेन सिंग जादो को टिकट देती हैं और वहाँ पर अक्षे यादो फिर से समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ते हैं हलाकि अक्षे वहाँ पर चुनाव हार जाते हैं और जो यह फासला होता है वो बहुत कम होता है यानि कि तकरीवन जो है अगर मैं बात करू तो आपको लगबग 28,000 भोट से ही भाते ज पार्टी वहाँ से चुनाव हार जाती और शायद यहीं शमिकरन है जिसकी वज़ा से स्विपाल सिंग्यादों की दावेदारी वहाँ पर मजबूत माने जा रहे है अब देखना यह होगा कि जब 2024 में लोग सबा चुनाव स्विपाल सिंग्यादों लड़ते हैं तो क्या फ